कोडी तुम मेरे जीवन के रास्ते में खड़े हो। ये वर्ड दोस्तों आज रोमन रेंस ने कोडी को कहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं WWE Smackdown खत्म हो चुकी है और आज की Smackdown में एक स्टेडियम में हम लोगों को कोडी एंड रोमन का face to face देखने को मिला और वहां दोस्तों रोमन रेंस ने अपना अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप का मैच भी लगभग लगभग कंफर्म कर दिया। तो हुआ क्या, चलिए डिस्कस कर लेते हैं। आज की Smackdown कैलिफोर्निया सैक्रामेंटो से लाइव थी, जिसके अंदर सबसे पहली चीज हम लोगों को देखने को मिलती है कि ब्लड लाइन के जो सुपरस्टार्स है वो एंट्री ले रहे होते हैं। आज सोलो सिकोआ दोस्तों अवेलेबल नहीं थे, तो उनके लड़के दोस्तों अर्लियर टुडे एंट्री लेते हुए नजर आते हैं। दोस्तों वहां चेकिंग पोस्ट पर उनकी चेकिंग हो रही होती है एंट्रेंस वे में, और वहां दोस्तों सबसे पहले तो दोस्तों आते हैं लोआ जो कि चेकिंग दे देते हैं, फिर टामा टोंगा आते हैं, टामा टोंगा थोड़ा सा की की कूका करते हैं और फिर दोस्तों वो भी चेकिंग दे देते हैं। Then Jacob फाटू आते हैं जो कि कुछ नहीं बोलते और चेकिंग करने वाले गार्ड्स को ही पीटना स्टार्ट कर देते हैं और सुपर किक पर सुपर किक वहां गार्ड्स की तगड़ी पिटाई हो जाती है। और फिर दोस्तों Smackdown की शुरुआत होती है, जहां एलए नाइट का मैच पहला मैच था जहां यूएस चैंपियनशिप को दाव पर रख रहे थे against Andrade. Match was absolutely good. Match के अंदर दोस्तों ये चीज देखने को मिलती है, अंत में दोस्तों जहां अंड्राडे डोमिनेट कर रहे थे वहां दोस्तों जो एलए है उनसे हल्का सा वॉच भी हो जाता है, जहां ऊपर जाकर दोस्तों जो सुप्लेक्स लगाते हैं वो उनसे ढंग से नहीं लगती है, लेकिन एकाएक दोस्तों अंड्राडे उनके ऊपर कूद लगाते हैं जो कि हो जाता है दोस्तों तगड़े तरीके से मिस। और वहां दोस्तों हम लोगों को एलए नाइट की तरफ से देखने को मिलता है BFT out of nowhere one two and three. यहां दोस्तों एलए नाइट ने चैंपियनशिप डिफेंड कर दी। मैच के बाद दोस्तों इन दोनों ने आपस में हाथ भी मिलाया है हल्का सा, दोस्तों वहां भी इन दोनों के बीच में हमें रफनेस देखने को मिला, जिसके बाद दोस्तों हम लोगों को देखने को मिलता है टिफनी एंड नाया जैक्स का सेगमेंट बैक स्टेज। यहां दोस्तों नाया जैक्स धमकाती है टिफनी को, ये चीज कहती है कि अगर आज तुम उन दोनों को नहीं रोक पाई तो तुम ही शो को छोड़ देना। तो यहाँ दोस्तों इनका टैग टीम मैच होना था जो कि मैं आपको बता भी चुका हूं कल वाले वीडियो में। तो बात की जाए इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद कार्मेलो हेज वहां दोस्तों फिर से उंगली करते हुए नजर आते हैं अंड्राडे को, ये चीज कहते हैं मैंने तो कहा ही था कि तू इस चीज के लिए नहीं बनाया, तो फिर से हार गया। इस दौरान दोस्तों इनकी भिड़ंत हो जाती है और गाइज यहाँ इनकी तगड़ी ब्रॉल हो पाती, इससे पहले वहां ऑफिशियल्स आकर इन दोनों को रोकने की कोशिश करते हैं। अंड्राडे दोस्तों इस ब्रॉल में भी काफी स्ट्रॉन्ग लगे हैं। अब गाइज हम लोगों को देखने को मिल रहा है वो सेगमेंट जो कि लिटरली दोस्तों आज के Smackdown की हाईलाइट रील था। ये सेगमेंट दोस्तों सच्ची बात बताऊं बहुत ज्यादा कूल था, इवन दो इसे एक अलग शहर में डब्ल्यू वालों ने शूट किया था, लेकिन स्टिल दोस्तों यहाँ एक चीज तो श्योर थी कि इसकी सिनेमेटोग्राफी बहुत अच्छी थी। अटलांटा से दोस्तों हम लोगों को सबसे पहले सात कार्स देखने को मिलती है, थाला फॉर अ रीजन। यहाँ दोस्तों tribal chief Roman Reigns in car में से एक कार में थे और ये दोस्तों कॉन्वॉय रुकता है एक स्टेडियम में जिसका नाम है जीटी स्टेडियम। और गाइज उस स्टेडियम के अंदर हम लोगों को रोमन रेंस आते हुए नजर आते हैं एरिना में फील्ड पर। वहां दोस्तों ट्राइबल चीफ तो आ चुके थे इस जॉर्जिया टेक स्टेडियम में, या फिर कह लीजिए गौरव ठाकुर फील्ड में। वहां दोस्तों हम लोगों को फिर देखने को मिलते हैं हमारे अमेरिकन नाइटमेयर Cody रोड्स। तो कोडी रोड्स भी जीटी स्टेडियम में एंट्री मारते हैं, लेकिन डिफरेंट तरीके से, वो अकेले आते हैं और गाइस एक स्पोर्ट्स कार में आते हैं।
अब दोनों के बीच में वहां फेस ऑफ हो रहा है, पूरी एरिना एम्प्टी है। और गाइज यहाँ रोमन रेंस सबसे पहले ये चीज़ कहते हैं कि ये स्टेडियम मेरा है, ये फील्ड मेरी है, क्योंकि इस स्टेडियम में उन्होंने अपना खून पसीना बहाया है जब वो रग्बी यानी कि फुटबॉल खेला करते थे। तो स्टेडियम उनका है, इसका मतलब यह है कि शहर उनका है। जिस पर कोडी बताते हैं कि उनकी जो जनरेशन्स है, उनके दादा परदादा इस पर्टिकुलर शहर में अपना खून बहाए है, इस स्टेडियम के अंदर उनके फादर ने रेसल किया है, यानी कि ऐसे में रोमन नहीं कह सकते हैं कि ये स्टेडियम उनका है। ये चीज़ तो कह सकते हैं फील्ड उनकी, लेकिन ये जो शहर है ये पूरा कोडी का है। इसके बाद रोमन रेंस अपनी बात रखते हैं और ये चीज़ कहते हैं कि देखो तुम आ, उन लोगों के साथ डील कर रहे हो जिनके पास अब खोने को कुछ नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास खोने को कुछ नहीं है। मैंने सबसे पहले अपना भाई जिमी उसो खोया, उसके बाद पॉल हेमन, then मैंने अपनी ब्लड लाइन खोई और फिर उला फाला। मेरे गर्दन पर अब वो वेट नहीं है जो कि मैं फील किया करता था, और शायद से अब वो तुम्हारी गर्दन पर है, यानी कि अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप की वो बात कर रहे थे और कहीं ना कहीं ये चीज बता रहे थे कि तेरी वजह से ये सारी चीजें मेरे पास नहीं। इसके बाद दोस्तों कोडी रोड्स कहते हैं कि देखो मैंने तो आपको अवगत कराया ही था पहले ही फेज में, पहले ही राउंड में जब हमारा रेसलमेनिया बिल्ड हो रहा था, मैंने कहा था कि तुम ऐसे चीफ बनकर रह जाओगे जिसके पास ट्राइब नहीं होगी। लेकिन यहां बात करूं मैं तुम्हारी, तो देखो रोमन, इतनी सी बात है कि तुम्हारे पास तुम हो, तुम्हारे पास ना ही तुम्हारी फैमिली है ना ही तुम्हारे लोग हैं, लेकिन तुम्हारे पास एक शख्स है जो कि पहले से था, वो हो तुम। यहां दोस्तों उन्होंने इनडायरेक्ट वे में बात कही, लेकिन उनका मतलब यही था। बेसिकली वो रोमन रेंस को मोटिवेट करना चाहते थे। रोमन रेंस आगे सीधे सीधे पूछते हैं कि तुम्हें चाहिए क्या। यहां दोस्तों वो कहते हैं, कोडी रोड्स कहते हैं कि मुझे क्या चाहिए, मुझे ये चाहिए कि मैं तेरी बैग देखूं, तू मेरी बैग देखे। ऐसे में रोमन रेंस कहते हैं कि ये तुम क्यों कह रहे हो। कोडी कहते हैं कि ये समा तुम्हारा नहीं है, सब कुछ तुम देख पा रहे हो कि ये चीजें जो है कितनी डिफरेंट जा चुकी है, एक नया चीफ उठकर खड़ा हो चुका है, सोलो के ग्राफिक दिखाए जाते हैं, ना ही तुम वो व्यक्ति रहे हो जो कि एक टाइम को बॉक्स ऑफिस अट्रैक्शन था, ऐसे में तुम्हें मेरी आवश्यकता पड़ेगी। तो रोमन रेंस क्या कहते हैं कि ठीक है, अगर तुम्हें इस पर, इस चीज पर मेरा वर्ड चाहिए तो मैं तुम्हें अपनी जबान देने के लिए राजी हूं, लेकिन एक चीज जान लो, जब ये चीज खत्म हो जाएगी, यानी कि जब वो डिस्ट्रॉय कर देंगे दोनों मिलकर ब्लड लाइन को, तो उसके बाद वो चैंपियनशिप के पीछे आने वाले हैं। वो कहते हैं कि फिर मैं इस चैंपियनशिप के पीछे आऊंगा जो कि राइटफुली मेरी है, राइटफुली माइन, जिस पर दोस्तों कोडी उनके रास्ते में आ जाते हैं और जिस पर रोमन कहते हैं कि कोडी तुम मेरे रास्ते में हो, जिस पर कोडी हट जाते हैं। फिर रोमन कहते हैं तुम मेरे जीवन के रास्ते में हो, यानी कि तुम मेरी लाइफ के एक बहुत बड़े रोड़े हो। तो गाइज इस तरीके से सेगमेंट खत्म होता है, वहां से रोमन रेंस निकल जाते हैं और गाइज कोडी खड़े रह जाते हैं। एक चीज श्योर है गाइज, ये दोनों साथ हो चुके हैं और तब तक जब तक कि दोस्तों ये दोनों मिलकर सोलो की ब्लड लाइन को खत्म नहीं कर देते, उसके बाद दोस्तों हम लोगों को डेफिनेटली इन दोनों के बीच में अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप का मैच देखने को मिलेगा। वेल, बात करूं इस सेगमेंट की बात होता क्या है, सेगमेंट देख रहे होते हैं केविन ओवेंस। केविन ओवेंस का देख के दोस्तों जी खट्टा हो जाता है और उस पर दोस्तों बायरन सेक्सटन उनसे बार बार पूछते हैं कैसा लग रहा है, कैसा लग रहा है। फिर उसके बाद हम लोगों को कमर्शियल ब्रेक देखने को मिलती है और कमर्शियल ब्रेक के बाद भी सेम सवाल पूछा जा रहा है केविन ओवन से और केविन ओवेंस इस पर काफी पिस्ड ऑफ नजर आते हैं और ये चीज कहते हैं कि ये चीज वो रिंग में बताने वाले हैं। इन the mean time दोस्तों जियोवानी का मैच भी देखने को मिला दोस्तों और अपोलो के खिलाफ ही था। आपको पता है अपोलो से पहले हारे थे रोलअप के द्वारा, तो इस उनका सेकंड मैच था। और गाइज इस मैच के अंदर होता क्या है, लगता है जियोवानी विंची जो है जीत जाएंगे, लेकिन गाइज फिर से उन्हें उसी तरीके का रोलअप लगा और गाइज यहाँ पिनफॉल के द्वारा जो हमारे अपने अपोलो है फिर से जीत गए सेम तरीके से। लेकिन इसके बाद जियोवानी विंची ने उनके ऊपर तगड़ा वाला अटैक बोला है और गाइज उन्हें ब्रेन बस्टर भी लगाया है। तो जियोवानी विंची दोस्तों फ्लॉप हो चुके हैं। बात की जाए केविन ओवेंस की, केविन ओवेंस आ चुके हैं रिंग के अंदर गाइस और केविन ओवेंस अब अपनी बातों को रख रहे हैं। ये चीज कहते हैं कि बायरन सेक्सटन ने मुझसे बार बार पूछा कि आपको रोमन एंड कोडी की क्लिप देखकर कैसा लगा। वेल, मैं बताना चाहता हूं कि मुझे कैसा लगा कि अचानक से दोस्तों वहां थीम सॉन्ग प्ले हो जाता है इस नई ब्लड लाइन का और गाइज सोलो नहीं थे तो ये तीनों आते हैं, यानी कि टोंगन्स एंड जेकब फाटू। और गाइज यहाँ जो हमारे अपने टामा टोंगा है वो अपनी बातों को रखते हैं। टामा टोंगा दोस्तों माइक पर ये चीज कहते हैं कि by the orders of Solo Sikoa आज हम तुम्हारी तोड़ने वाले हैं, क्योंकि कोडी एंड रोमन को जो मिलेगा वो तो बैड ब्लड में मिलेगा, लेकिन आज हम तुम्हें पीटने आ रखे हैं। जिस पर केविन ओवेंस कहते हैं तो देरी किस चीज की, आ जाओ और मुझे पीट जाओ अगर दम है तो। तो गाइस ये तीनों अटैक कर देते हैं वहां केविन ओवेंस के ऊपर, लेकिन केविन ओवेंस को सपोर्ट मिलता है डीआईवाई का, जो कि आकर रेस्क्यू करता है। इस दौरान दोस्तों हमें चीज देखने को मिलती है कि केविन ओवेंस जेकब फाटू को भी बाहर फेंक देते हैं और गाइस इस बीच आ जाते हैं बहुत सारे officials along with Nick Aldis. Nick Aldis कहते हैं कि थांबा थांबा थांबा, ये जो मैच है हम मेन इवेंट में रखेंगे आज के। और गाइज इस तरीके से डीआईवाई एंड केविन ओवेंस का मैच जो है होता है वो जेकब फाटू एंड टोंगन्स के खिलाफ मेन इवेंट में कंफर्म हो जाता है। हम लोग देख रहे हैं दोस्तों अब उस मैच को जो कि काफी इंपॉर्टेंट था, नाया जैक्स एंड टिफनी स्ट्रैटन का, और ये था दोस्तों नायोमी एंड बेली के खिलाफ। तो बेली एंड नायोमी में से जो पिनफॉल लेता वो नंबर वन कंटेंडर बन जाता, नाया का ओपोनेंट बन जाता। तो गाइस ये टैग टीम मैच था, टॉर्नेडो टैग टीम मैच, और इसके अंदर दोस्तों एंड में क्या चीज देखने को मिलती है एक जगह पर, ये गलती से दोस्तों जो टिफनी स्ट्रैटन है वो स्वांटन बॉम्ब लगा देती है अपना नाया जैक्स को, उस पर उन्हें सॉरी भी कहती है। लेकिन इसी गहमा गहमी में दोस्तों हमें एक तगड़ा रोल अप आते हुए नजर आता है दोनों की तरफ से। नायोमी एंड बेली ने एक साथ नाया जैक्स को रोल अप पे ले लिया और गाइस दोनों ने ही पिनफॉल ले लिया नाया जैक्स का। काफी ज्यादा कंफ्यूजन दोस्तों वहां हो जाती है, जिसके बाद बैक स्टेज दोनों आपस में वार्तालाप करते हुए नजर आती है। निक एल्डिस बीच में खड़े हुए थे। निक एल्डिस कहते हैं तुम आपस में तू तू मैं मैं मत करो, देखो तुम दोनों ने पिनफॉल लिया है और ऐसे में इसका एक ही निवारण है कि अगले हफ्ते तुम दोनों का आपस में मैच होगा, जो जीतेगा नंबर वन कंटेंडर बन जाएगा, नया कंपोनेंट बन जाएगा। इन the mean time W वाले कंफर्म कर रहे हैं कि अगले हफ्ते हम लोगों को पास्ट पार्ट सिक्स देखने को मिलेगा अंड्राडे और कार्मेलो के बीच में। वेल ये राइवलरी खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। हम लोग देख रहे हैं दोस्तों अब main event of the evening. Main event of the evening से पहले दोस्तों जो डी आई वाई है उनके ऊपर अटैक हो गया। अब केविन ओवेंस अकेले थे, केविन ओवेंस बिल्कुल अकेले थे और गाइज हमें चीज देखने को मिलती है जेकब फाटू ने बिल्कुल डिस्ट्रॉय कर दिया वहां डी आई वाई को। इस पर केविन ओवेंस वहां दोस्तों जो रहता है एंट्रेंस पे वहीं जाकर भिड़ जाते हैं इन दोनों के साथ और गाइज तीनों के साथ आप कह सकते हैं। और गाइज केविन ओवेंस को ये तीनों पीटते पीटते ले जाते हैं रिंग के अंदर। अब केविन ओवेंस ज्यादा पीट पाते और गाइज केविन ओवेंस की तगड़े वाली धुलाई हो पाती कि इससे पहले हम लोगों को वहां आते हुए नजर आती है स्ट्रीट प्रॉफिट। स्ट्रीट प्रॉफिट का तगड़ा हमला देखने को मिलता है और उसके बाद दोस्तों ये जो मैच बन जाता है ये बन जाता है Street Profit and Kevin Owens versus Jacob Fatu, Tama Tonga Loa, एक सिक्स मैन मैच की बात करूं, match was absolutely good. Match के अंदर दोस्तों केविन ओवेंस बहुत अच्छे से डोमिनेट भी कर रहे थे। इवन दोस्तों एंड में जेकब फाटू को भी उन्होंने ओवर पावर कर दिया था, लेकिन ऑब्वियसली दोस्तों जेकब फाटू तो जेकब फाटू है, उन्होंने दोस्तों तगड़े तरीके से डिस्ट्रक्शन तब मचाया जब दोस्तों मैच डीक्यू में खत्म हो गया। होता क्या है कि गाइस ये बेवकूफ रेफरी क्या करता है कि सबसे पहले लोआ दोस्तों पिनफॉल नहीं होने देता है, रेफरी चुप रहता है। देन सेकेंड टाइम जब केविन ओवेंस टामा टोंगा को स्टनर लगा चुके थे, फिर से लोआ ने दोस्तों ओवेंस को बाहर खींच दिया और रेफरी ने कैंटी बजा दी। लिटरली इतना वर्स्ट रेफरी मैंने पहले कभी नहीं देखा था। मैच थ्रो हो गया लिटरली दोस्तों, मैच डीक्यू में खत्म हो गया और कैंटी बज गई। और उसके बाद दोस्तों जेकब फाटू ने सारी चीजें अपनी तरफ कर दी, वहां स्ट्रीट प्रॉफिट वालों को भी फोड़ा। केविन ओवेंस को तो दोस्तों ये पावर बॉम्ब लगाना चाहते थे, लेकिन केविन ओवेंस दोस्तों वहां एंड में बच जाते हैं। हम लोगों को चीज देखने को मिलती है कि केविन ओवेंस कैसे बचते हैं कि वहां डीआईवाई आ जाती है, डीआईवाई दोस्तों अटैक कर देती है। लेकिन गाइज आप जानते हैं जेकब फाटू काफी तगड़े सुपरस्टार, सुपर किक कर देते हैं डीआईवाई के दोनों मेंबर्स को। और गाइज फिर केविन ओवेंस की फिर से पिटाई शुरू, लेकिन केविन ओवेंस को ये लिटरली पूरे तरीके से डिस्ट्रॉय कर पड़ता है कि गाइस हम लोगों को देखने को मिल जाती कोडी रोड्स की एंट्री। कोडी रोड्स ने दोस्तों वहां चेयर से हमला कर दिया सभी के ऊपर। इवन दोस्तों हमें चीज देखने को मिलती है एंड में कि जेकब फाटू को रिंग को लीव करना पड़ गया और कोडी रोड्स दोस्तों यहाँ जो थे वो खड़े हुए थे, उन्होंने दोस्तों कटर मार दिया था जेकब फाटू को। और फिर जो सेगमेंट देखने को मिलता है ना इन दोनों के बीच में लिटरली गोल्ड था। होता क्या है कि गाइज कोडी के हाथ से चेयर छूट चुकी थी और केविन ओवेंस ने पकड़ रखी थी। केविन ओवेंस का मूड बनता है मारने का, क्योंकि आप जानते हैं केविन ओवेंस रोमन रेंस को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते और रोमन रेंस के साथ अब कोडी देखने को मिल रहे हैं। तो केविन ओवेंस का दोस्तों फुल मूड था कि चेयर शॉट मारी दे, लेकिन उन्हें एकाएक याद आया कि कोडी उनका दोस्त है और कुछ दोस्तों उनके टीज रह गई वहां दोस्तों उन्होंने नहीं मारा बल्कि वो कोडी के गले लग गए। तो ओवरऑल दोस्तों जो असमंजस की स्थिति थी इससे साफ पता चलता है केविन ओवेंस जल्द हील में कन्वर्ट होंगे और रीजन बस यही होगा कि रोमन एंड कोडी अब साथ हो चुके हैं। वेल दोस्तों आपको आज की स्मैकडाउन कैसी लगी है और रोमन एंड कोडी की जोड़ी दोस्तों आपको कैसा लग रही है, do let me know in the comment box. Video आज कितनी सी, आज तक के लिए इतना ही, धन्यवाद, शबक है।